आज एक मेरे दिमाग में आइडिया आया कि घरों में सबमर्सिबल होता है तो उसका जो स्टार्टर होता है तो उसमें क्या होता है कि एक बटन प्रेस करके ऑन और ऑफ करने वाला रहता है, तो क्या वो टच बन सकता है क्या? यानी कि जो मेरे घर में सबमर्सिबल है उसको टच से ऑन और ऑफ कर सकते हैं क्या? तो Touch botton बनने के बाद में क्या होगा कि इसका बटन कभी खराब ही नहीं होगा। जैसे कि हमेशा जो स्टार्टर रहता है तो इसका बटन खराब हो जाता है प्रेस करने के वजह से। तो ये सिस्टम आज हम चेक करेंगे बना करके कि क्या ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाएगा या फिर नहीं होगा। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में एक सिस्टम बनाने वाले हैं जो कि टच switch से वर्क करेगा। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये जो T T P two two three है ये तो कि इसमें बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिविटी होता है, थोड़ा ऊपर करने पर ही ये लाइट इसका इससे लाइट ऑन और ऑफ हो जाता है। पहले एक सिस्टम बनाते हैं इससे ऑन और ऑफ होने वाला।
गाइस अभी मैंने इस सर्किट को बना करके तैयार कर चुके हैं जो कि टच से ऑन और ऑफ होगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरा Touch sensor है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा Touch sensor है। यहाँ पे इसको जब मैं ये टच कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं मतलब कि स्टार्टर है। तो स्टार्टर में केवल जब हम प्रेस करेंगे तभी तक इसका सिग्नल दे, तभी तक ये सिग्नल देगा, इसके बाद कट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे मैंने अभी रेंडमली सर्किट बनाए हैं इसी तरह से कनेक्ट करके। अभी मैं इसके बाद पीसीबी पे इसको सब अच्छी तरीके से सेट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे एक रिले द्वारा कंट्रोल किया गया है। और फिर अभी मैं दिखाता हूँ इस कंटेक्टर को चालू और बंद करके, जो कि थ्री फेस का रहता है। तो अभी मैं यहाँ से इसको कॉमन ले करके इसको कनेक्शन दे चुके हैं। तो अब मैं इसको स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले इसके कॉयल में पहले इसको मैं AC सप्लाई देता हूँ यहाँ पे, यहाँ से। तो अब मैंने यहाँ पे AC सप्लाई दे चुके हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टच है। मैं केवल यहाँ पे टच करूँगा तो आप देखिएगा कि ये वाला जो मेरा कंटेक्टर है कनेक्ट, तो ये ऑन और ऑफ होगा। ऐसे ही हम अपने सबमर्सिबल को टच switch से वर्किंग कराएंगे। अभी तो मेरा प्रॉपर ये वर्क कर रहा है, जैसे कि अभी आपको दिखाता हूँ।
तो आप देख सकते हैं जब तक टच किए हैं तो ये मेरा कंटेक्टर ऑन कंडीशन में है और मेरा सर्किट भी ऑन है। यहाँ पे देख सकते हैं एलईडी सबमर्सिबल का स्टार्टर पे भी इसको सेट करना है। तो यानी ये प्रॉपर वर्किंग कर रहा है। इसमें मैंने सिंपल इसका सर्किट यूज नहीं करके इसमें ऑप्टो कपलर का यूज किए हैं इस सर्किट में, जिसके वजह से AC appliances बहुत इजीली तरीके से कंट्रोल हो जाता है। यदि हम विदाउट ऑप्टो कपलर का हम यदि इसको इस सर्किट को यूज करते हैं तो ये मेरा जो Touch sensor है तो इसका आउटपुट एरर जाता है, विदाउट टच किए भी ये ऑन हो जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं, अभी आप देख सकते हैं कुछ भी अपने से एरर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे रेड लाइट जलेगा जब भी यहाँ से आउटपुट जाएगा या फिर जो भी चीज़ ऑन होगा मेरा सर्किट, तो ये जो एलईडी लगा हुआ है रेड कलर का वो जल जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये मेरा सर्किट बन करके तैयार हो चुका है। तो नेक्स्ट वीडियो में इस टच switch से एक और इसी प्रकार से एक हमें Touch circuit बनाना होगा, एक और Touch circuit बनाना होगा, जिससे एक रेड पे करूँगा और एक ग्रीन वाले पे एक ऑन करने के लिए लगाऊंगा और एक ऑफ करने के लिए लगाना होगा। तो अभी मैंने चेक किए कि ये टच से ऑन और ऑफ होता है या फिर नहीं होता है। तो इस वीडियो के बाद मैं एक पहले DOL starter बना करके और फिर वाटर पंप को ऑन और ऑफ करके दिखाएंगे। इसके यदि ये सिस्टम आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिए। तो ये सर्किट कैसे बनाए हैं तो चलिए आपको मैं डायग्राम द्वारा बता देते हैं, क्योंकि इस तरह से अच्छी तरीके से समझ में नहीं आ पाता है, तो डायग्राम के थ्रू आपको बताता हूँ। तो जैसे कि सबसे पहले मैं ऑप्टो कपलर का यहाँ पे फिगर बनाता हूँ, 817 सी ऑप्टो कपलर, 1 2 3 और यहाँ पे 2 3 4, और यहाँ पे आईसी में डॉट होल रहता है, तो वहाँ से भी आप इजीली आप डिनोट कर सकते हैं। तो एक नंबर पिन पे एक हमें रेजिस्टेंस लगाना होगा 330 ओम का, ठीक है। और इसमें हम सिग्नल दे देंगे, कोई सिग्नल एनालॉग या डिजिटल कोई भी दे सकते हैं, ठीक है। इसके बाद चार नंबर आते हैं। चार नंबर में प्लस फाइव वोल्ट यहाँ पे दे देंगे, ठीक है। प्लस फाइव वोल्ट देने के बाद फिर ये वाला चला जाएगा मेरा आईसी में, फिर यहाँ पे मेरा चला आएगा रिले में, जो कि ए वन ए टू है यहाँ पे, और यहाँ पे कॉमन रहता है तो डायरेक्टली इसमें आ जाएगा, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है कि रिले का सर्किट यहाँ पे बना देंगे, यहाँ पे एक डायोड लगा देंगे, ठीक है। इस प्रकार से डायोड लगाने के बाद अब क्या होगा कि ये मेरा तीन नंबर पिन जो है आउटपुट है, इसका आउटपुट है। तो इसमें क्या करेंगे, एक ओम का एक किलो वन के का इसमें रेजिस्टेंस लगा देंगे। इसके बाद ये वाला जाएगा सीधे मेरा ट्रांजिस्टर के बेस पॉइंट में, ठीक है। ट्रांजिस्टर के बेस पॉइंट में जाएगा। इसके बाद कलेक्टर होगा इधर और इधर होगा इमीटर, ये चलाएगा मेरा निगेटिव में, और फिर मैं इसको डायरेक्टली रिले के दूसरे वाले पिन पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। इसके बाद इसके बाद क्या करेंगे कि दो नंबर पिन जो है, दो नंबर पिन में यहाँ पे एक आप एलईडी लगाइए, यहाँ पे एलईडी लगा करके, और ये वाला मेरा ग्राउंड जाएगा, फिर यहीं से इसमें डायरेक्टली कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे भी मेरा ग्राउंड पिन हो जाएगा, यानी कि ये यहाँ पे माइनस कनेक्ट कर देंगे, ठीक है, और यहाँ पे प्लस फाइव वोल्ट कनेक्ट कर देंगे। और जो भी अब हमें जो भी चीज़ कंट्रोल करना है यहाँ से कॉमन करके और यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे आप टच switch दे सकते हैं या फिर कोई भी सेंसर का आउटपुट पिन यहाँ पे दे सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका सर्किट ओके कंडीशन में है, आपका सर्किट वर्क करेगा। तो गाइस I hope आपको बहुत अच्छी तरीके से ये सर्किट समझ में आया होगा। तो बहुत ही सिंपल है। यहाँ तक तो मान लीजिए कि ये सेक्शन पहले से भी आप खुद जानते होंगे, रिले का ट्रांजिस्टर से एक रिले कंट्रोल करना है तो सो सिंपल सर्किट है, और इसके ऑप्टो कपलर कनेक्ट करने के बाद इतना सर्किट और ऐड हो जाता है। तो गाइस।